एक बार छे अंधे व्यक्तियों की आँखों पर पट्टी बांध कर यह बतानी के लिए कहा गया कि वे एक वस्तु को स्पर्श करने पर क्या अनुभाव करते हैं। उन्हें एक हाथी के विभिन हिस्सों को स्पर्श करने के लिए कहा गया। पहले व्यक्ती ने पेट को छुआ और कहा कि यह एक विशाल दीवार है दूसरे ने हाथी के दाथ को छुआ कर कहा कि यह भाले की तरह लग रहा है तीसरे ने हाथी की सून को छुआ और सोचा कि यह एक साप है चोथे ने पैर को छुआ और सोचा कि यह एक पेड़ का तना है पाचवे ने कान को छुआ और कहा कि यह एक पंखा था छटे ने जूलती हुई पूच को छुआ और आश्वस्त हो गया कि यह एक रसी है सीख, हमेशा दूर का सोचे, गलत फहमी और आंक्षिक ज्यान के आधार पर निर्णय ना ले क्या mutual fund योजनाओं में निवेश करते समय ऐसा होता है? शायद कभी-कभी mutual funds के बारे में अलग-अलग लोगों की अलग-अलग धारनाएं एवं मिथक होती है स्यादातर लोग इसकी धन-णिर्मान च्छमता को समझे बिना इसे एक जोखिम भरा निवेश मानते हैं और निवेश को टालते हैं कुछ लोग बाजार में समय निर्धारन करने की कोशिश करते हैं और अनुचित निवेश निर्णय लेते हैं हम इससे कैसे निवेश करें अपने लक्षियों और जोखिम की च्छमता के अनुसार अपने निवेश की योजना बनाएं और विशेशग्य की सलाह लें अधिक जानकारी के लिए 7-3-5-8-7-1-2-3-4-5 पर मिस्ट कॉल दें म्यूचित निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें